हाय दोस्तों, मेरे इस Tameshwar Fisheries चैनल में आप सभी का आज फिर से एक बार स्वागत है। अभी कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा अफवाह ऐसा फैल रहा था कि एक fish मैं दिखाता हूँ आप लोग को। ये वो fish है, इसको हम लोग suckermouth catfish बोलते हैं। और अभी कुछ दिन पहले न्यूज़ में आ रहा था कि ये मछली पर्टिकुलर एक कवर्धा में एक न्यूज़ आया था कि ये मछली जो है अमेजन से, amazon river से कवर्धा के जो भोरमदेव तालाब है उसमें पाया गया है करके। एक्चुअली fish का साइंटिफिक नाम है Hypostomus plecostomus. तो इसको suckermouth catfish भी बोलते हैं और कॉमन pleco भी बोलते हैं इसको। देखो ये इसका ने, ये नेटिव कहाँ का है? ये साउथ अमेरिका का है ये। और मछली को अगर हम लोग कोई भी देश से लाएं, अगर ये हम लोग जानते हैं ये फ्रेश वाटर fish है, लेकिन अगर इसको हम लोग साउथ अमेरिका से ला के अगर इंडिया में रखें फ्रेश वाटर पे ये, तो ये ग्रो होगा, ये स्वाभाविक सी बात है, है ना। तो दोस्तों मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा, ये देख सकते हो इसके बॉडी पे पूरा ये स्पाइक लाइक स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग स्क्विड्स बोलते हैं। और ये पूरा ऐसा ढका हुआ है, तो मेरे ख्याल से ऐसा देखने में लगता है कि इसको खाने के लिए यूज़ नहीं करते। और मोस्टली मैं जहाँ पे देखा हूँ इसको तो एक्वेरियम में ही देखा हूँ एज अ ऑर्नामेंटल पर्पस, तो शायद इसको खाने के लिए यूज़ नहीं करते हैं। और ये जो है इनका फीडिंग हैबिट है, ये छोटे-छोटे एल्गी को खाता है और क्रस्टेशियन को खाता है जो पॉन्ड में रहता है। ये माउथ के कारण ही इसको suckermouth catfish ही बोलते हैं। और तो मैं आप लोग को यही अंतिम में यही कहना चाहूँगा कि आप लोग अफवाहों पे ध्यान ना दें। मैं एक्चुअली ये वीडियो को बनाने का पर्पज़ यही है कि कुछ दिन पहले ऐसा, अ, न्यूज़ में देखा गया था कि कवर्धा के जो भोरमदेव तालाब है वहाँ ये मछली मिला है। तो कई लोग क्या डाले थे कि डायरेक्ट अमेज़न से मछली कवर्धा तालाब में कैसे आया ऐसा करके। तो भाई ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये ornamental fish है और हो सकता है कोई इसको रिवर वगैरह में छोड़े होंगे तो हो, उसके थ्रू वो तालाब में पहुंच गया होगा। तो एक्चुअली क्या है, फिशेस का हम लोग जानते हैं मोस्टली बिहेवियर ये है कि अगर उसको अच्छा सा इन्वायरमेंटल कंडीशन मिले तो वहाँ पे ब्रीडिंग करता है और अपने स्पीसीज़ को भी बढ़ाते हैं। तो इसको ये फूड fish नहीं है, इसको खाने के उपयोग में नहीं आता ये। एक्चुअली क्या है, ये एक्वेरियम fish है, एक्वेरियम में रखने का काम आता है। ये तो साइज़ बहुत बड़ा हो गया है इसका, लगभग ये 400 ग्राम के आसपास का है। मैं आप लोग को बेबी fish दिखाता हूँ इसका छोटा वाला, और वो छोटा वाला जो रहता है उसको ही एक्वेरियम में रखते हैं, बड़ा वाला को अच्छा नहीं दिखाई देता एक्वेरियम में। तो आओ मैं दिखाता हूँ। मेरे पास देख सकते हो अभी इतना fish है, ये पूरा suckermouth catfish है। और ये, ये जो साइज है इस साइज का, ये छोटा fish है, इसका बेबी है ये।
तो ये वाले साइज़ को हम लोग एक्वेरियम में रखते हैं। और इस fish के बारे में मैं एक चीज़ आप लोग को और बताना चाहूँगा। ये कैट fish है, तो हम लोग को जैसे कि जानते हैं हम लोग कि कैट fish जितने भी होते हैं मैक्सिमम एयर ब्रीदिंग fish होते हैं। तो ये करता क्या है, यह ऐसा ऊपर आता है पानी में और ऑक्सीजन को ट्रैप करके रख लेता है। तो ये दूसरे fish के कंपेयर में इसका जो सर्वाइवल है वो बहुत टाइम तक रहता है। अगर इसको हम सूखा भी कहीं भी ले जाएं तो लगभग ये दो तीन घंटा इसी ज़िंदा रह सकता है। लेकिन अगर हम आईएमसी को ऐसी सूखा ले जाएंगे तो आप लोग को जहाँ तक पता होगा कि वो मर जाता है। तो इसमें एक और ख़ास बात यह है कि ये ज़िंदा बहुत टाइम तक रहता है बिना पानी के भी। तो जब हम लोग एक्वेरियम में रखते हैं तो ऐसा एक्वेरियम में चिपक के रहता है और दिखने में भी काफ़ी सुंदर दिखता है एक्वेरियम में, इसलिए इसको ऑर्नामेंटल पर्पज़ के लिए ही यूज़ करते हैं। तो thank you दोस्तों, और अगर आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ कमेंट करें और कुछ बताएं मेरे को, और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें दोस्तों। Thank you.